हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि ठीक होंगे। और आज मैं आप सबसे शेयर करने लगी हूँ मेरी morning routine. ये है जी abudhabi और abudhabi की मॉर्निंग। अभी अभी मैं नींद से उठी हूँ, तो अभी बच्चों के लिए लंच वगैरह रेडी करना है school के लिए। तो आज मैं इनके लिए वाफल बना रही हूँ और ये वाफल मेकर है आइकॉन का, बहुत ही अच्छा है, तो मैं यही यूज़ करती हूँ। अगर पैन केक बनाने होते हैं तो मैं पैन केक्स देती हूँ, तो फ्राइंग पैन में बनाती हूँ। तो कभी मैं आपसे पैन केक्स की रेसिपी भी शेयर करूँगी इंशाल्लाह आगे वीडियो में। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक ज़रूर करिएगा और शेयर भी ज़रूर करिएगा। और ये हो गया है अभी बच्चों का लंच रेडी। बच्चों को school छोड़ के फिर मैं आ जाती हूँ घर पे, फिर सफाई वगैरह ये वो झाड़ू पोछा करना पड़ता है। और यहाँ पे जो मेड्स वगैरह नहीं होती, इतनी इजीली नहीं मिलती और एक्सपेंसिव ज़्यादा होती हैं, तो पेमेंट ज़्यादा करनी पड़ती है उसके लिए, इसीलिए फिर घर का काम खुद ही करना पड़ता है। तो अभी सारा दिन काम चलता रहता है, फिर खाना बनाना, बर्तन धोना, फिर बच्चों को school से ले आऊँगी। मैं तो छः चक्कर लगाती हूँ school के, तो माशाल्लाह से मेरे चार बच्चे हैं, तो हर किसी का टाइम अलग है। तो अब्दुल हादी जो मेरा छोटा बेटा है वो ट्वेल्व थर्टी को आता है, तो उसको मैं ट्वेल्व थर्टी को लेके आती हूँ। और बाकियों को, तीन बेटियाँ हैं मेरी, उनको मैं टू थर्टी ऐसे ले आती हूँ school से। तो फिर खाना वाना खा के उनको चेंज वगैरह करवा के फिर उनका school का होमवर्क होता है वो करना पड़ता है, उनका करवाना पड़ता है उनसे। यहाँ पे school वालों के जो है वो अलग से नखरे होते हैं, बच्चे school में अलग पढ़ते हैं और लैपटॉप इनके होते हैं, क्रोम बुक्स होते हैं, उनमें अलग से होमवर्क होता है उनका, ऐप्स वगैरह होती हैं उनमें इनका वर्क होता है, मैथ्स का, इंग्लिश का, तो वहाँ पे एक्टिविटीज़ वगैरह करनी पड़ती हैं बच्चों को। तो अच्छा है बच्चों के लिए, थोड़ा टाइम भी पास हो जाता है बच्चों का। तो अभी मैं ये गोभी बनाने लगी हूँ दोपहर का खाना, तो इसमें मैंने सारे मसाले ऐड कर दिए हैं और इसको मैं पाँच दस मिनट के लिए फ्राई कर। ये बहुत ही इजी है तरीका, अगर आप गोभी का सालन नहीं बनाते तो कभी फ्राई कर लें, गोभी बहुत मज़े की बनेगी। अगर इसमें टमाटर नहीं डालें तो टमाटो पेस्ट मिलता है, वो आप डाल सकते हैं, उससे भी अच्छा टेस्ट आ जाता है गोभी में और थोड़ा डिफरेंट टेस्ट होता है, तो फिर खाने में अच्छी लगती है।
तो यहाँ पे जो है सब्ज़ियाँ वगैरह भी इतनी नहीं मिलती, इतनी मतलब कि फ़्रेश नहीं होती। तो डेली सोचती हूँ क्या बनाऊँ क्या बनाऊँ। तो कभी सब्ज़ी, कभी चिकन वगैरह, मटन वगैरह वो बना लेती हूँ। तो आहिस्ता आहिस्ता मैं जो है आप सबसे जो है अपनी से रेसिपीज़ वगैरह शेयर करूँगी। और प्लीज़ मेरे चैनल को वॉच करते रहिएगा और सपोर्ट करिएगा प्लीज़। और अभी जो है खाना वाना बना के बर्तन वर्तन धोने लगी हूँ। तो बर्तन वर्तन सारे धो के सारा काम ख़त्म करके फिर बच्चों का टाइम होगा जल्दी जल्दी से, तो फिर मैं बच्चों को ले आऊँगी school से। तो मेरे हस्बैंड की जॉब होती है तो वो घर पे नहीं होते, तो फोर्टीन डेज़ के लिए मैं अकेली होती हूँ घर पे, तो मुझे सारा सब कुछ काम वगैरह ये वो करना पड़ता है, बच्चों को ले आना छोड़ना school. फिर अगर वो होते हैं तो वो बच्चों को school छोड़ के और लेके आते हैं, तो वो मेरा थोड़ा सा काम कम हो जाता है। तो अभी सारा बर्डन मेरे ऊपर हो जाता है, तो ज़ाहिर सी बात है करना पड़ता है, हर कोई करता है। तो चलें अभी मैं आपसे ये शेयर कर रही हूँ, मैंने पाकिस्तान से अपनी बेटियों के लिए ये कुर्तियाँ मंगवाई थी, तो बहुत ही प्यारी हैं। ऑक्स ब्रांड है ये, वहाँ पे गुलिस्तान जौहर में भी है ऑक्स ब्रांड। तो जो कराची में रहते हैं या पाकिस्तान में रहते हैं उनको तो आराम से मिल जाएंगी ये। बहुत ही अच्छा स्टफ़ है लॉन का। मुझे ये बहुत ही प्यारी लगी थी तो इसलिए मैंने ऑनलाइन ऑर्डर किया था। So please keep watching my videos and subscribe, like, share my channel. Thanks a lot for watching my video.